तो दोस्तो आज की वीडियो में हम लोग ऐसे इंडिकेटर के बारे में बात करने वाले हैं जो एक option trader के लिए बहुत ज़़ा important है अगर आप बैं निफ्टी फिन निफ्टी में option trading करते हो तो यह जो इंडिकेटर है आपको जरू यूज करना चाहिए इसका नाम भी आपने सुना होगा बहुत ज़़ा popular indicator है और option trader के लिए तो यह बहुत ही जबरदस्त है helpful है जो जो detail एक option trader को चाहिए trade लेने के लिए या फिर exit करने के लिए वो सारी डीटेल वो सारे indicator एक ही indicator में यह जो indicator वो cover करता है ठीक है इस indicator का नाम में आपको बता देता हूं इस indicator को लगाने के लिए आपको क्या करना होगा option लिखना होगा ठीक है option scalping v2 यह वाला indicator आपको चार्ट पर लगा देना होगा ठीक है इस indicator को चार्ट पर लगाने के बाद कुछ settings आप कर सकते हैं जैसे कि इसमें से आप लोग PSR जो है ठीक है इसको हटा सकते हैं ठीक है और इसका जो शेफ है वह आप चेंज कर सकते हैं अपने हिसार से ट्राइंगल पी दे सकते हैं तो यहां से आप इस तरह से चेंज कर सकते हैं तो यह जो इंडिकेटर है इसके यूज करना है वो सारी डीटेल में इस वीडियो में आपको बताऊंगा उसे पहले दूस्तों अगर आप मेरे जहां पर पहली बारा हो मेरे जहां पर नए हो तो मेरे जहांने को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरू कर दीजीगा जिससे कि दो टीन इडिकेटर है ठीक है प्लस यहां पर यह बॉाटम हर राए ठीक है यह बॉटन है टॉप है जैसे की कि यहां पर इसने बॉटम पर देगा मतलब यह उचार मतलब इसके पंक देखे तीन इंडिकेटर यह चार समझ लिए उपर से आप बॉटम टॉप दोनों कर सकते हो पर एक साथ में दोनों नहीं दिख पाएंगे जैसे कि यहाँ पर जाके आपको टॉप सिलेक करना होगा इसका शेप जो है वो आपको ट्रैंगल डाउन क करेंगे तो आपको टॉप भी दिखाए देना ठीक है इसको जो है बॉटम में यूज करना है बॉटम यह बहुत अच्छे से दिखाता है इसलिए हम इसको बॉटम देखने के लिए ही यूज करेंगे ओके तो ऑप्शें स्कैलपिंग वी टूबा यूज करना है वो मैं आप आपको बताता हूं तो इसके अंदर देखिए जो इंडिकेटर है वो मैं आपको बता देता हूं पहले फॉंक्षन बता देता हूं तो इसके अंदर जो पहला यह वाला जो इंडिकेटर है यह है अपना इंडिकेटर ए यहां पे नेगेटिव हुआ वाँ से मार्केट गिरा बड़ा जब तक सुपर थे पॉजिटिव था मार्केट उपर गया रुक्न के कोशिस की ब्रेकडान हुआ फिर से लुए पे आ गया टीके सब्सक्राइब आपको पता ही विवक्त प्रेंप की इतना important role है trading के अंदर VWAP एक support resistance की तरह काम करता है तो हमेशा आपने चार्ट पर VWAP जरूर लगा के रखी यह आपको बहुत ज़़ा beneficial करेगा अब तीसरा जो indicator है वो है यह हमारा जो है W VWMA है ठीक है VWMA है तो वह ज़ाधा इतना important नहीं है इसको आप बंद भी रख सकते हैं बड़ ट्रेट लेने के लिए confirmation के लिए जैसे कि दोनों के super trend VWAP और VWMA के उपर है तो आपको trade लेने में extra confirmation मिलेगी अब side के लिए उपर होना चीए downside के लिए नीचे होना चीए तब एक अच्छे से आप ले सकते हैं जैसे कि देखी यहाँ पर VWMA के उपर है VWMA के उपर है super trend के उपर है तो यह positive है ठीक है उसी तरह से आप यहाँ पर देख सकते हो ठीक है जब भी market जो है VWMA super trend के नीचे जाता है market negative हो जाता है तो इसका use कैसे करना है वो बहुत बताऊंगा बढ़ा है कितना percentage का change है 15 minute में positive है negative है एक घंटे में positive है negative है ठीक है यह सारी retail bank nifty के लिए भी मिलेगी nifty के लिए फिन nifty मिले global market में डाव जो दाव का फूचर है वो positive है negative है Wix क्या है और देखे bank nifty और nifty में trade करते समय हमें HDFC, ICISI, KOTAK, ICIS यह सारे जो है यह सारे जो stock है इस पर भी नज़र रखनी होती है तो यह सारी detail आपको मिल जाती है अब इसके बीच पे हम trade confirmation कैसे लेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ आपको ठीक है रिप्ले करके मैं बता देता हूँ कि नीचे close किया तो हम यहां पर दियान देने लगेंगे कि कौन सा बैंक नेगेटिव हो रहा है बैंकी में कोई selling वगर है या नहीं निप्टी में selling फिर निप्टी में कोई selling है क्या नहीं सब कुछ हमें देखना होता है तो हम लोग आगे बढ़ते है ठीक है अब देखे second confirmation भी आने वाला है कि DVW में यह की नीचे आया प्लस हमारा जो है super trend भी अब negative हुआ super trend negative हुआ तो देखे यहां पर क्या है HDFC bank, ICIC bank और XCIS यह सारे जो है 15 minute में negative हो चुके है ठीक है 15 minute में अभी यह negative projection पर आ चुके है तो यह देखना है कि देखे जैसे यह breakdown हुआ है 15 minute में negative हो चुका है ठीक है तो यह सारे bank में selling आ चुके है selling आ रही है मतलब हम sell side के लिए जा सकते हैं तो हम trade ले लेंगे sell side का देखे retracement के बाद देखे अच्छानक से market में देखे सारा जो है red हो गया मतलब एक अच्छी का से selling आ गई ठीक है मतलब आपको यहां से confirmation ले सकते है कि bank निप्टी गिर रहा है तो सच में गिर रहा है यहां पर banking के जो sector है उनमें भी selling आ रही है ठीक है major bank जैसे के HGPC, ICIC, KOTEC में अगर selling आ रही है तो आप sell side के लिए जा सकते हैं तो इस तरह से selling का भी trade आप confirmation ले सकते हो उसके बार यहां पर देखे market अभी देखे VWMA के उपर इसने closing किया है VWMA के उपर closing कर रहा है super trend अभी negative है जैसे super trend positive होगा हम पिरसे यहां से confirmation लेंगे ठीक है अब देखे super trend positive हुआ है और यहां पर देखे 15 मिनिट में सारे जो stock है विक्स जो है वो सारे 15 मिनिट में positive हो चुके है ठीक है निफ्टी बैनिफ्टी सारे positive है तो यह हमें बताता है कि अब देखे सारे stock में थोड़ी थोड़ी buying शुरू हो चुकी है buying हो रही है तो buying हो रही है पर इसको ले सकते है ठीक है यह देखे उसके बाद market कितना अच्छे से उपर की तरफ निकला है फिर से इसको जाने देंगे उपर की तरफ अब super trend negative होगा तब कुछ सोचेंगे यह देखे अब देखे पहली candle VWM के नीचे closing होई पर एक candle उपर गई है अब जैसे VWM के नीचे candle closing होगी हम फिर से यहाँ पर confirmation लेगी कोई negative फिर से फ्योड़ा सा पीछे ले लेते हैं तो हमें exactly हमारा जब point है वो मिल जाए ठीक है एक बड़ी candle ने क्या हुआ है सारे जो stock है बागी जो यह stock है सारे नेगेटिव हो चुक है मतलब एक नेगेटिव confirmation आया फिर भी हम थोड़ा सा एक candle और वेट करेंगे ठीक है यहाँ पर देखिए सारे बैंक नेगेटिव हम सेलिंग साइल के लिए जा सकते है कुई सारे बैंकिंग सेक्टर में सेलिंग आ रहे है तो यह फिर से सेलिंग के लिए जा सकता है यहां तक इसने सेलिंग कर लिए ठीक है तो इस तरह से इसको यूज करना है और आप इसको बैक्टेस भी कर सकते हैं अपने इसाब से बड़ जनरली देखिए और बाकी सारे थोड़े बैंक थोड़े थोड़े नेगेटिव तो भी हम सेलिंग नहीं जा सकते हैं मेजर जो सेक्टर है HDFC यह बैंक निप्टी में स्टॉक जो है तो इस तरह से हम जो है मारकेट का है Supertrend के नीचे है VWM के नीचे है तो मारकेट में क्या आ सकती है सेलिंग यह आनी है क्योंकि नेगेटिव प्राइजेक्शन जैसे वी ड़वले में और जो Supertrend है इसके उपर निकला तो देखिए यह मोमेंटम देटा है यहां पर देखें सुपर ट्रेंड क्या हुआ है नेगेटिव हुआ वी डबले में की नीचे कैनल खोई और मार्केट यह क्या है ठीक है साइड वेसे थूड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है बाकी यह बहुत अच्छे से काम करता है यहां पर क्या हुआ मार्केट प्राइशन ने उसके बाद देखें यहां सुपर ट्रेंड नेगेटिव होते ही हमें थोड़ी सी सेलिंग मिलगी बस यह बहुत अच्छे से काम करता है सिर्फ आपको इसको थोड़ा सा जहां से यूज करना है अपने जो सेटप है उसके साथ इसको यूज करता है जैसे कि यहां पर यहां नेगेटिव हेँ वी डावी उनुम मस्ट सब प्रइक कीया इसके बाद मार्क्फ फॉल किया को यह देखें यह बाटम और टॉपी कहईज पकडता है जैसे कि patrol यहां पर इसने बता दिया कि यहां से उसके बाद देखे यहां पे भी क्या है बोटम सीनल दिया से वाटम सीनल दिया माउ야 से ऊपर ठीक है तो इसके बहुत सारे की एक इंडिकीटर में आपको सारे चीजिए यूज करने को मिल जाती तो अगर आप करते हैं तो चार्ट पर यह इंडिकेटर लगा के भी यूज़ कर सकते हैं आप अच्छे साइकोलोजी के साथ और एक एक्ष्ट्रा कंफर्मेशन के साथ आप यहां पर ट्रेड कर सकते हो ठीक है तो इसके बारे में आपको कोई भी डाउट हो पश्चन मुझे जरूर कमेंट क करिपन सकते जरूरूरूंगा